कहानी दान का हिसाब एक था राजा, राजा जी लकदक कपड़े पहन कर यूं तो हजारों रुपे खर्च करते रहते थे, पर दान के वक्त उनकी मुठी बंध हो जाती थी राज सभा में एक से एक नामी लोग आते रहते थे, लेकिन गरीब, दुखी, विद्वान, सज्जन इन में से कोई भी नहीं आता था, क्योंकि वहाँ पर इनका बिलकुल सतकार नहीं होता था एक बार उस देश में अकाल पड़ गया, पूर्वी सीमा के लोग भूखे प्यासे मरने लगे, राजा के पास खबर आई, वे बोले, यह तो भगवान की मार है, इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है लोगों ने कहा, महाराज, राज भंडार से हमारी सहायता करने की कृपा करें, जिससे हम लोग दूसरे देशों से अनाज खरीद कर अपनी जान बचा सकें राजा ने कहा, आज तुम लोग अकाल से पीडित हो, कल पता चलेगा कहीं भूकम पाया है, परसों सुनूंगा कहीं के लोग बड़े गरीब हैं, दो वक्त की रोटी नहीं जुटती इस तरह सभी की सहायता करते करते, जब राजबंडार खत्म हो जाएगा, तब खुद मैं ही दिवालिया हो जाऊंगा यह सुनकर सभी निराश होकर लोट गए इधर अकाल का प्रकोप फैलता ही जा रहा था, नजाने रोज कितने ही लोग भूक से मरने लगे लोग फिर राज़ा के पास पहुँचे, उन्होंने राज सभा में गुहार लगाई दुहाई महाराज आपसे ज़्यादा कुछ नहीं चाहते, सिर्फ दस हजार रुपे हमें दे दें, तो हम आधा पेट खाकर भी जिन्दा रह जाएंगे राजा ने कहा, दस हजार रुपे भी क्या तुम्हें बहुत कम लग रहे हैं? और उतने कष्ट से जीवित रहकर लाभ ही क्या है? एक व्यक्ती ने कहा, भगवान की कृपा से लाखों रुपे राजकोश में मौजूद हैं, जैसे धन का सागर हो, उसमें से एक आध लोटा ले लेने से महाराज का क्या नुकसान हो जाएगा? राजा ने कहा, राजकोश में अधिक धन है तो क्या उसे दोनों हाथों से लुटा दूँ? एक अन्य व्यक्ती ने कहा, महल में प्रति दिन हजारों रुपे इन सुगंदित वस्तरों, मनुरंजन और महल की सजावट में खर्च होते हैं, यदि इन रुपेों मेंसे ही थोड मुरत मंदों को मिल जाए तो उन दुखियों की जान बच जाएगी, यह सुनकर राजा को क्रोध आ गया, वह गुस्से से बोला, खुद बिकारी होकर मुझे उपदेश दे रहे हो, मेरा रुप्या है, मैं चाहें उसे उबाल कर खाऊं, चाहें तल कर, मेरी मर्जी, तुम अ लोग वहां से चले गए, राजा हसते हुए बोला, छोटे मुँ बड़ी बात, अगर सो दो सो रुपे होते, तो एक बार सोच भी सकता था, पहरे दारों की खुराग दो चार दिन कम कर देता, और यहां रकम पूरी भी हो जाती, मगर सो दो सो से इन लोगों का पेट नहीं दम हो गया है, यह सुनकर वहां उपस्तित लोग हां हूं कह कर रह गए, मगर मन ही मन उन्होंने भी सोचा, राजा ने यह ठीक नहीं किया, जरूरत मंदों की सहायता करना तो राजा का करतव्य है, दो दिन बाद नजाने कहां से एक बुड़ा जन्यासी राजसभा में आया, उसने राजा को आशिरवाद देते हुए कहा, दाता कर्ण महाराज, बड़ी दूर से आपकी प्रसिधी सुनकर आया हूं, सन्यासी की इच्छा भी पूरी कर दे, अपनी प्रशन सा सुनकर राजा बोला, जरा पता तो चले तुम्हें क्या चाहिए, यदि थोड़ा कम मांग तो शायद मिल भी जाए, सन्यासी ने कहा, मैं तो सन्यासी हूँ, मैं अधिक धन का क्या करूंगा, मैं राजकोष से 20 दिन तक बहुत मामुली भिक्षा प्रत दिन लेना चाहता हूँ, मेरा भिक्षा लेने का नियम इस प्रकार है, मैं पहले दिन जो लेता हूँ, दूसरे दिन उसका दुगना, फिर तीसरे दिन उसका दुगना, फिर चौथे दिन तीसरे दिन का दुगना, इसी तरह से प्रति दिन दुगना लेता जाता हूँ, भिक्षा लेने का मेरा यही तरीका है, राजा बोला, तरीका तो समझ गया, मगर पहले दिन कितना लेंगे, यही अस कुछी बात है मगर एकदम से बीस पचास मांगने लगे तब तो बीस दिन में काफी बड़ी रकम हो जाएगी सन्यासी ने हसते हुए कहा महाराज मैं लो भी नहीं हूँ आज मुझे एक रुपया दीजिए फिर बीस दिन तक दुगने करके देते रहने का हुक्म दे दीजिए यह सुनकर राजा मंत्री और दर्बारी सभी की जान में जान आई राजा ने हुक्म दे दिया कि सन्यासी के कहे अनुसार बीस दिन तक राजकोश से उन्हें भिक्षा दी जाती रहे सन्यासी राजा की जै जैकार करते हुए घर लोट गए राजा के आदेश के अनुसार राज भंडारी प्रते दिन हिसाब करके सन्यासी को भिक्षा देने लगा इस तरहे दो दिन बीते, दस दिन बीते, दो सप्ताह तक भिक्षा देने के बाद बंडारी ने हिसाब करके देखा कि दान में काफी धन निकला जा रहा है यह देखकर उन्हें उल्जन महसूस होने लगी, महराश तो कभी किसी को इतना दान नहीं देते थे उसने यह बात मंत्री को बताई, मंत्री ने कुछ सोचते हुए कहा, वाकई यह बात तो पहले ध्यान में ही नहीं आई थी, मगर अब कोई उपाई भी नहीं है, महराश का हुक्म बदला नहीं जा सकता इसके बाद फिर कुछ दिन बीते, भंडारी फिर हरबडाता हुआ मंत्री के पास पूरा हिसाब लेकर आ गया, हिसाब देखकर मंत्री का चहरा फीका पड़ गया, वह अपना पसीना पूँचकर सिर खुजलाकर दाडी में हाथ फेरते हुए बोला, यह क्या कह रहे हो, अभ जी पूरा हिसाब तो नहीं किया है, मंत्री ने कहा, तो तुरंत बैट कर अभी पूरा हिसाब करो, भंडारी हिसाब करने बैठ गया, मंत्री महाशय अपने माते पर बर्फ की पट्टी लगाकर तेजी से पंखा जलवाने लगे, कुछ ही देर में भंडारी ने पूरा कर लिया मंत्री ने पूछा कुल मिला कर कितना हुआ बंडारी ने हाथ जोड़ कर कहा जी 10,48,575 रुपे मंत्री को गुसा आ गया वह बोला मजाग कर रहे हो यदि सन्यासी को इतने रुपे दे दिये तब तो राजकोश खाली हो जाएगा बंडारी ने कहा मजाग क्यों करूँगा आप ही हिसाब देख लीजिए यह कहकर उसने हिसाब का कागज मंत्री जी को दे दिया हिसाब देखकर मंत्री जी को चक्कर आ गया सभी उन्हें संभाल कर बड़ी मुश्किलों से राजा के पास ले गए राजा ने पूछा क्या बात है मंत्री बोले महराज राजकोश खाली होने जा रहा है राजा ने पूछा वह कैसे मंत्री बोले महाराज सन्यासी को आपने भिक्षा देने का हुक्म दिया है मगर अब पता चला है कि उन्होंने इस तरह राजकोश से करीब 10 लाख रुपे जटकने का उपाय कर लिया है मंत्री ने कहा जी सब कुछ आपके हुक्म के अनुसार ही हुआ है आप खुद ही दान का हिसाब देख लीजिए राजा ने उसे एक बार देखा दो बार देखा इसके बाद वह बेहोश हो गया सब परिशान हो गए काफी कोशिशों के बाद उनके होश में आ जाने पर लोग सन्यासी को बुलाने दोड़े सन्यासी के आते ही राजा रोते हुए उनके पैरों पर गिर पड़ा बोला दुहाई है सन्यासी महाराज मुझे इस तरह जान माल से मत मारिये जैसे भी हो एक समझोता करके मुझे वचल से मुक्त कर दीजिए अगर आपको बीस दिन तक भिक्षा दी गई तो राजकोश खाली हो जाएगा फिर राजकाच कैसे चलेगा सन्यासी ने गंभीर होकर कहा इस राजे में लोग अकाल से मर रहे हैं मुझे उनके लिए केवल पचास हजार रुपे चाहिए वह रुपया मिलते ही मैं समझूंगा मुझे मेरी पूरी भिक्षा मिल गई है बस मुझे कुछ और नहीं चाहिए राजा ने कहा परन्तु उस दिन एक आदमी ने मुझे से कहा था कि लोगों के लिए दस हजार रुपे ही बहुत होंगे सन्यासी ने कहा मगर आज मैं कहता हूँ कि पचास हजार से एक पैसा कम नहीं लूँगा राजा गिडगिडाया मंतरी गिडगिडाये सभी गिडगिडाये मगर सन्यासी अपने वचन पर डटा रहा आखिर कार लाचार होकर राजकोष से पचास हजार रुपे सन्यासी को देने के बाद ही राजा की जान बची पूरे देश में खबर फैल गई कि अकाल के कारण राजकोष से पचास हजार रुपे राहत में दिये गए है सभी ने कहा हमारे महराज कर्ण जैसे दानी है